Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का, जो कि MP Board वाले बच्चे हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर जो आज इंग्लिश का सैम्पल पेपर है, जो कि आपके कल पेपर होने वाले सत्रह तारीख को, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से सुनना, ये जो पेपर है ऐसे ही क्वेश्चंस आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं सभी स्टूडेंट से चाहता हूँ कि आप कमेंट बॉक्स के अंदर यस लिख दीजिए, क्योंकि जैसे कि आप अगर आ, मेरे सामने होते, अगर हम क्लास में मिल पाते तो मैं आप लोगों को कहता कि क्या आप पढ़ने को एक्साइटेड हो, तो उसके लिए यस, और दूसरा यस कि आप लोग अपने एग्जाम के अंदर बहुत ही बेहतरीन स्कोर करना चाहते हो या नहीं चाहते, जो भी करना चाहते हो जल्दी से कमेंट सेक्शन में पहले तो यस लिखिए। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए आपके पास में पेपर तो रहेगा तीन घंटे का और इसके अंदर एट्टी मार्क्स रहने वाले हैं। अगर आपने मेरी पूरी पूरी बातें सुनी तो कल वाले एग्जाम के अंदर आप अस्सी आउट ऑफ अस्सी स्कोर कर सकते हो। अब आप बोलोगे कि भैया ये क्या बोल रहे हो आप, तो आपको पेपर थोड़ी पता है जो हमें अस्सी आउट ऑफ अस्सी कर लेंगे, लेकिन बहुत ही ज़्यादा मैक्सिमम चांसेस हैं कि अगर आपने अच्छे से पढ़ाई कर रखी है तो आप बहुत ही अच्छा स्कोर कर सकते हो। अभी इस सैम्पल पेपर से क्या हेल्प मिलेगी वो ध्यान से सुनना। अब देखो आपके पास में इस चैप्टर के अंदर मतलब इस पेपर होगा, इसके अंदर तीन सेक्शन होंगे, एक होगा सेक्शन ए, एक होगा सेक्शन बी और एक होगा सेक्शन सी, जिसके अंदर ये सेक्शन ए होगा रीडिंग वाला। अब ये जो रीडिंग वाला सेक्शन है इसके अंदर सबसे बड़ी दिक्कत बच्चों को रहेगी, यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा गलती करोगे। अब इसमें गलती क्या करोगे, सबसे पहले इसको जाती अटेम्प्ट करोगे, सबसे फर्स्ट टाइम पर इसको अटेम्प्ट नहीं करना है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट करेगा और इसका वेटेज भी कम रहेगा। लेकिन अगर वहीं पर ही बात करें सेक्शन बी की तो वो रहने वाला राइटिंग का, और जो सेक्शन सी है वो रहेगा लिटरेचर का। तो अब देखो लिटरेचर वाले क्वेश्चन आप पढ़ के जाओगे, आपको लिटरेचर के बारे में पता, आपको पता भी है कि कहाँ से क्वेश्चन आएगा, कैसे क्वेश्चन आएंगे, तो आपको लिटरेचर के बारे में पूरी पूरी नॉलेज है। तो आपको सबसे पहले अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो क्या करना होगा, सबसे पहले सेक्शन सी जो कि लिटरेचर वाला है उसको अटेम्प्ट करना है, और उसमें भी वो वाले क्वेश्चंस पहले करने हैं जिनका वेटेज ज़्यादा हो, मतलब तीन नंबर वाले क्वेश्चंस को सबसे पहले करना है। तो पहली बात तो ये होगी कि कौन सा सेक्शन अटेम्प्ट करेंगे, सी सेक्शन अटेम्प्ट करना है, और फिर उसके बाद में बी सेक्शन जो कि राइटिंग वाला रहेगा, राइटिंग के अंदर आपके पास में जो भी रहेगा पैराग्राफ वगैरह वो सब कुछ आपको लिखना है, लेटर वगैरह वो अच्छे से लिखना है। और फिर उसके बाद बात करेंगे हम सेक्शन ए की, क्योंकि सेक्शन ए को करने में जो टाइम लगता है ना वो लगता है करीब करीब तीस से चालीस मिनट लगते हैं। क्योंकि ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने पिछली बार जब बच्चों को पढ़ाया था तो करीब करीब फोर्टी थाउजेंड स्टूडेंट थे, उनसे जब मैंने पूछा कि उनको किस में प्रॉब्लम आई तो उन्होंने कहा कि सर सेक्शन ए के अंदर प्रॉब्लम आई क्योंकि हमने उसको ही सबसे पहले अटैम्प्ट किया था, इसी वजह से हमारा पेपर काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया, हमारा टाइम वेस्ट हो गया। तो ये गलती आप लोग मत करना, आपको मैंने पहले ही सजेस्ट कर दिया। तो इसके अंदर सेक्शन ए है जो कि रीडिंग का रहेगा, रीडिंग के अंदर आपको पैसेज है, पैसेज से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चंस है और ये पूरे पूरे रहने वाले हैं आपके, मतलब एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे। पहले वाले के अंदर एमसीक्यू क्वेश्चन है, तो इनको किस तरीके से करना है पहले आप इस पैराग्राफ को रीड कर लो और मेरे साथ में करते हुए चलना। तो यहाँ पर जल्दी से साथ में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, इसके बाद में जो भी कर रहा है उसके बाद में मैं इससे क्वेश्चन पूछूंगा। तो जल्दी से इस पैराग्राफ को रोको, स्क्रीन को मतलब पॉज करो या फिर आप स्क्रीनशॉट लो, जो भी करो, लेकिन इसको पॉज करो और फिर उसके बाद में इस पैराग्राफ को जल्दी से पढ़ो। देखो आपके पास में टाइम बहुत कम है, तो यहाँ पर टाइम कम होने की वजह से आप लोगों के लिए यहाँ पर ये करना पड़ रहा है। जल्दी से इसको पॉज करो और इसको पढ़ो। Then फिर उसके बाद में ये हो गया सेकेंड पैराग्राफ। अब यहाँ पर आपने पूरा पूरा पैराग्राफ पढ़ लिया होगा, तो जिसने भी पढ़ लिया है वो यहाँ पर मेरे को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड वाले का आंसर मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करिए, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड का आंसर क्या होने वाला है। Then फिर उसके बाद में चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट वाला जो पार्ट है वो रहने वाला है। यहाँ पर इसी तरीके से आपके पास में छः क्वेश्चन रहेंगे, छः नहीं है इसके अंदर, करीब करीब दस क्वेश्चन है पैसेज नंबर वन से। पैसेज नंबर वन से इसके कितने क्वेश्चन है वो है दस क्वेश्चन। अब पैसेज नंबर वन से दस क्वेश्चन है तो इनको आपको सॉल्व करना है। अपनी रफ नोटबुक के अंदर इसे सॉल्व करो, इनके आंसर्स लिखो और फिर उसके बाद में अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो नीचे एक टेलीग्राम के चैनल का लिंक है, उसको जा करके ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ ईजिली अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर पीडीएफ आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन उससे पहले आपको आंसर साथ में ज़रूर से देते हुए चलना है। और एक और बात, अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, और उसी के साथ में क्योंकि आपके यहाँ पर और भी सब्जेक्ट जैसे कि हिंदी हो गया और भी जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सभी के सैम्पल पेपर भी मिलने वाले हैं, तो उसके लिए क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि जैसी वीडियो है आपको जल्दी से पता लग जाए और आप आपका टाइम वेस्ट ना हो। Then फिर उसके बाद में चलते हैं यहाँ पर जो नेक्स्ट आने वाला है इसी तरीके से पैराग्राफ नंबर सेकंड है जो कि बस चार नंबर का है। तो इसके अंदर आपको एक छोटा सा पैराग्राफ है, इसके बारे में मतलब एक तो सबसे पहले तो आपको इसका सूटेबल टाइटल लिखना है। अब टाइटल कैसे निकालोगे इसका आप, जैसे कि अभी हम इसे पढ़ते हैं कि dolphins are regarded as an the friendliest creature in sea and stories of them helping drowning sailors have been common since Roman times, and the more we have learn about dolphin the more we realise that their society is more complex than peoples previously imagined, and they look after the dolphins when they ill, care of for pregnant mothers and protect the weakest in the community as we do. तो देखिए इसके अंदर सिंपल सी बात है कि इसमें करेगी डॉल्फिन्स की, तो आप जब कभी भी दो से तीन लाइनें पढ़ो तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि हाँ भाई ये इसके बारे में है। और फिर उसके बाद में आपको इसके नोट्स बनाने, तो सबसे पहले तो इसका टाइटल क्या होगा, वो होगा कि डॉल्फिन, डॉल्फिन रहेगा। और फिर उसके बाद में dolphins are in the intelligent creatures on the earth, ये भी हो सकता है और सभी के अपने अपने अकॉर्डिंग रह सकते हैं। तो इसका तो रहेगा dolphin are in the intelligent creature on earth, ठीक है, ये हो गया। और फिर उसके बाद जब इसके शॉर्ट नोट्स बनाओगे तो आपको इसमें करना है कि यहाँ पर एक तो फ्रेंडलीस्ट क्रिएचर है, then फिर सेकंड है कि वो किस तरीके से टेक केयर करते हैं दूसरों की, और फिर इस तरीके से अंडरलाइन करते हुए जो भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट लगे उनको पॉइंट्स के अंदर आपको इसे लिख देना और इसके शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। Then फिर चलते हैं यहाँ पर, अ, सेक्शन बी है जिसके अंदर की राइटिंग का है, ये है फोर मार्क्स का। तो इसके अंदर आपको क्या करना है कि आपको एक एडवर्टाइजमेंट करनी है फिफ्टी वर्ड्स की। तो अब एडवर्टाइजमेंट के अंदर क्या होगा कि आपको एडवर्टाइजमेंट को इस तरीके से करना होगा कि आप उसके अंदर बहुत ही अच्छे से उसको रिप्रेजेंट करो। अब जब फिफ्टी वर्ड का कहा गया तो फिफ्टी वर्ड का मीनिंग ये नहीं कि आप एक एक करके गिन रहे हो कि ए को भी गिन लिया फिर उसके बाद में टू को भी गिन लिया, ये दो वर्ड हो गए। ये दो वर्ड नहीं होते हैं, ये दो वर्ड नहीं होंगे।
आपको 50 वर्ड का मतलब ये है कि आपको इसके अंदर कम से कम कितनी लाइनें लिखनी है, 5 से 6 लाइनें लिखनी होती है। 50 वर्ड्स का मीनिंग ये होता है, क्योंकि एग्जाम में ये माना जाता है कि वन लाइन जो होती है उसके अंदर रहते हैं करीब करीब 10 वर्ड। तो ये मान करके चलो कि आपको इसके अंदर 5 लाइनें लिखनी होंगी। और एडवर्टाइजमेंट करना है, एडवर्टाइजमेंट किसका करना है कि अशिमा है जो अबोर्ड जा रही है foreign assignment for 5 years के लिए, एंड वो अपना रेफ्रिजरेटर सेल करना चाहती है, एलसीडी टीवी सेल करना चाहती है, डबल बेड सेल करना चाहती है, अलमीरा सेल करना चाहती है। तो आप इसके अंदर कोई एक अट्रैक्टिव लाइन लिखना, एक तो सबसे पहले जो आपको करना है कि आपको इसके अंदर इंक्लूड करना होगा, वो ये करना होगा कि आपको इसके अंदर ऑफर ज़रूर से लगा देना है, ठीक है। ऑफर लगा देना है कि कोई भी चीज़ इनमें से फ्री कर सकते हो, जैसे कि इनमें क्या कर सकते हो, रेफ्रिजरेटर, एलसीडी और डबल बेड के साथ में अलमीरा को फ्री कर देना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपका आकर्षक लगेगा, तो आपको क्या कर देना है, अलमीरा को फ्री कर देना है, 3 सामान के साथ में चौथा सामान फ्री है अगर पूरा पूरा कोई खरीदता है। और फिर उसके बाद में यहाँ पर एड्रेस नहीं दिया हुआ तो अपना एड्रेस कभी भी मत डालना, एड्रेस अपना नहीं डालना है, ना ही आपको फ्लोर नंबर, रूम नंबर, इसमें से कुछ भी नहीं डालना, बस नाम नाम उसका ज़रूर से लिखना है। और उसके अलावा कुछ भी नहीं दिया तो आपको वो सब कुछ कुछ भी नहीं डालना है। और रीज़न इसके अंदर लिख देना है कि वो फॉरेन असाइनमेंट जारी 5 साल के लिए। देन फिर उसके बाद में आपको एक पोस्टर बनाना है जो कि रहेगा सेव ट्री और सेव अर्थ के ऊपर। तो आप इसका पोस्टर काफ़ी आसानी से बना सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक स्लोगन ज़रूर से तैयार कर लेना। इसके लिए स्लोगन आपको तैयार करना है। स्लोगन कुछ भी हो सकता है कि सेव अर्थ सेव प्लांट्स या फिर grow more plants live life, ये ऐसा कुछ भी स्लोगन हो जो कि आप इंटरनेट पर अभी सर्च कर सकते हो। अभी मेरे को क्लिक नहीं कर रहा, लेकिन आप ऐसा कोई भी स्लोगन बना सकते हो। इस तरीके से रहेगा, मैं पोस्टर बना के भी दिखा देता हूँ। जो मेनली देखते हैं वो देखते हैं कि यहाँ पर हाथ हैं और हाथ के अंदर रहता है एक पेड़, ठीक है। इस तरीके से ये मेरा पेड़ है और यहाँ पर हाथ है और इधर आपको स्लोगन लिख देना है दोनों तरफ। और फिर नीचे अगर चाहो तो अपना नाम मत लिखना, यहाँ पर लिख देना बाय ए बी सी या फिर बाय ए बी सी कम्युनिटी, जो भी हो उसके अंदर वो कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर अपना नाम कभी भी मत लिखना पेपर में। देन फिर चलते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर, जिसके अंदर कि यू आर आनंद कुमार मिश्रा, तो यहाँ पर आपका नाम दिया हुआ है, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। रेजिडेंट्स, एक रेजिडेंट आप प्रीति विहार के छतरपुर के, और आपको एक लेटर लिखना है कलेक्टर को जो कि डिस्ट्रिक्ट के हैं, उनको बताना है कि जो नॉन मतलब ये नॉनसेंस क्रिएट हो रहा है लाउड स्पीकर की वजह से आपके एरिया में। तो सिंपल सा बात है, आपको सबसे पहले इसके अंदर लिखना होगा कि कहाँ पर आप सेंड करना चाहते हो, तो आपको यहाँ पर प्रॉपर एड्रेस लिखना है, मतलब टू द कलेक्टर, और फिर उसके बाद में आपको कोई भी स्टेट नहीं दिया हुआ है तो आपको मतलब छतरपुर दिया हुआ है, तो यहाँ पर टू द आपको लिखना है कि कहाँ पर है, टू द कलेक्टर ऑफिस, फिर उसके बाद में छतरपुर, और फिर उसके बाद में आप लिखेंगे कि कहाँ से हैं, और डेट लिखनी है। डेट मेंशन करने के बाद में आपको अपना एड्रेस लिखना है जो कि यहाँ पर दिया हुआ है प्रीति विहार छतरपुर और आपका नाम। और फिर उसके बाद में आपको लिखनी होगी इसके अंदर सब्जेक्ट की। सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट इसमें ये है कि आप इसके अंदर कर रहे हो कि नॉनसेंस मतलब nuisance of loud speakers in your area. फिर आपको रेस्पेक्टफुली लिखना है कि respected sir, I am the citizen, I am the resident of Preeti Vihar Chhatarpur and I am having facing the problem since very long time that there Many peoples who uses loud speaker at the very night that disturbs old age peoples and students to study. ये आपको प्रॉब्लम्स बतानी है। फिर उसके बाद में आपको ये नहीं करना है कि आप इसके अगेंस्ट एक्शन लो, ये सब कुछ आपको ऑर्डर नहीं देना, आपको लेना है कि सर जल्दी से जल्दी इसके अगेंस्ट कोई एक्शन लीजिए ताकि यहाँ पर जितने भी ओल्ड एज होम है उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो उनको लेकर के कोई एक्शन लीजिए। आपको उनसे रिक्वेस्ट करनी है, रिक्वेस्टिंग टोन होनी चाहिए आपकी, ये नहीं कि आप ऑर्डर दे रहे हो, ऑर्डर नहीं, आपको फॉर्मल लेटर लिखना है। देन फिर ये तो हो गया फॉर्मल लेटर और ये है इनफॉर्मल लेटर जिसके अंदर कि आपको एक लेटर लिखना है अपने अंकल को, जिसको कि आपको थैंक्स कर रहे हैं, उन्होंने बर्थडे प्रेजेंट दिया था जो कि आपको मिला। और फिर उसके बाद आपको जो कि कहाँ पर है, हरी तिवारी है, हर्षवर्धन नगर भोपाल, तो भोपाल के अंदर आपको इस तरीके से लिखना है। इसके अंदर एकदम से फॉर्मली आप लैंग्वेज यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले तो बोलेंगे कि आ, कैसे हो अंकल जी आप, सब कुछ अच्छे से होगा आपकी फैमिली में, यहाँ पर भी सब कुछ अच्छे से है। इसको इंग्लिश के अंदर ट्रांसलेट करके लिखना है, हिंदी में मत लिख देना। जो भी मैं बता रहा हूँ उन सभी चीज़ों को ध्यान से सुनो और उनको इम्प्लीमेंट करना, ठीक है। कि इस, आपका प्रेजेंट मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मुझे एक्सेप्ट नहीं था कि आप प्रेजेंट भेज पाओगे और आपका प्रेजेंट बहुत ही अच्छा लगा। जो भी हो बहुत ही अच्छे से फॉर्मल टोन में लिखना है और फिर उसके अंदर लिखना है कि ऐसे ही पत्र भेजते रहा कीजिए और फिर लास्ट के अंदर योर लव, योर्स लविंग या फिर जो भी आपको लिखना है उसके अंदर अपना नाम लिख देना है। देन फिर उसके बाद में यहाँ पर आते हैं कि एक आर्टिकल लिखना है आपको जो कि टॉपिक रहेंगे 200 वर्ड्स के अंदर लिखना है। इसके अंदर फिजिकल एजुकेशन है, हैजार्डस ऑफ एंड the polybag और साइंस इन आवर स्कूल यहाँ पर, और कॉरपोरेशन मतलब करप्शन इन इंडिया और कोरोना पेंडेमिक। तो यहाँ पर कोरोना पेंडेमिक के अंदर आप लिख सकते हो कोई भी आर्टिकल, अगर चाहो तो आप इसके अंदर आर्टिकल लिख सकते हैं, मतलब क्या लिखना ही है इनमें से कोई से भी टॉपिक पर। अगर प्रैक्टिस कर रहे हो तो इन पांचों की एक बार कर लो, इन पांचों की एक बार लिख करके प्रैक्टिस कर लो ताकि आप बहुत ही अच्छे से परफॉर्म कर पाओ। देन फिर उसके बाद यहाँ पर यह है कि you are Amita Dubey and write a report of about 200 words on the accident you have witnessed for the following inputs. तो यहाँ पर आपको क्या करनी है, एक रिपोर्ट लिखनी है। आपको इस रिपोर्ट के अंदर इंक्लूड करना होगा कि मैं जा रही थी, मैं ऑफिस I am Amita Dubey and I am going to my office on fourteenth of, ये क्या है, फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर, नहीं फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर, ये डेट ज़रूर से लिखनी है और टाइम लिखना है। फिर उसके बाद में जो 10 किलोमीटर जब मैं आगे गई उज्जैन से तो मैंने देखा कि यहाँ पर एक कार और बस का क्रैश हो गया। अब इसके बीच में आपको डालना है कि दिन बहुत ही अच्छा था और मैं बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई थी, हरी अप वो सब करना है। फिर उसके बाद मैं आगे गई और मैं मेरी कार से जा रही थी, स्कूटी से जा रही थी। जब मैं 10 किलोमीटर आगे गई उज्जैन से तो मैंने देखा कि बस और कार का एक्सीडेंट हो गया। अब इसके पीछे की वजह क्या थी कि बस हाई स्पीड पर थी और फिर उसके बाद में कार वाले की गलती नहीं थी, रॉन्ग साइड में आ रही थी। ये सब कुछ आपको अपनी तरफ से रिपोर्ट बनानी है और फिर उसके बाद में यहाँ पर जो भी आपको अच्छा लगे उस तरीके से लिखना है। ज़्यादातर जो आप लैंग्वेज, अगर आप किसी की सोच करके लैंग्वेज लिखोगे ना तो वहाँ पर गलती हो सकती है। और 20 वर्ड्स का मतलब है कि कम से कम 20 लाइन लिखनी है। 20 लाइन का मीनिंग ये है कि एक पेज तो कम से कम भरना ही चाहिए और बैठ करके गिनने मत लग जाना, मतलब 20 लाइन है तो 20 लाइन ही लिखनी है। हो सकता है ऊपर नीचे कर सकते हो कि 18 या फिर 19 लाइन तक माना जाएगा, लेकिन एक तो ये हो कि आप 15 ही लाइन ही लिखो तो वहाँ पर वो एक्सेप्टेबल नहीं है, तो वो थोड़ी गलतियाँ ना करें।
और फिर उसके बाद में सेक्शन सी आती है ग्रामर, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। हाँ भैया, ग्रामर का भी बोलना भूल गया था। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, वो करना होगा, आपको करना होगा लिटरेचर वाला पार्ट, मतलब जो कि आपकी बुक है उससे लिटरेचर पार्ट। देन फिर उसके बाद में आपको करना है ग्रामर पार्ट, और फिर उसके बाद में आपको करना होगा राइटिंग पार्ट, फिर उसके बाद में आपको करना है मतलब ये रीडिंग वाला पार्ट, ठीक है। इस तरीके से करना है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन आएगा, अब इसके अंदर करते हैं कि fill in the blanks, choose the correct option from the his brother is. तो यहाँ पर इसके अंदर आप बताओ कमेंट के अंदर, मैं तो आंसर बताऊंगा, लेकिन आप इसका आंसर बताओ कि इसका आंसर क्या है। जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या है। तो his brother is an M L A, A M L A, the M L A. तो यहाँ पर एम एल ए है तो एम एल ए क्या है, एक पोस्ट है, तो पोस्ट के लिए क्या आएगा, यहाँ पर द आएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है द, इसका एकदम से सही ऑप्शन है। फिर उसके बाद सेकंड है कि mister David is a rich person but या फिर एंड, तो कौन सा आएगा, इसका भी आंसर बताओ कमेंट के अंदर। देखो मैं जो भी पूछ रहा हूँ वो सारे के सारे बताते जाओ, इसी तरीके से इसका भी बता दो। स्टार्टिंग के जो छः है ना, छहों के छहों के आंसर डाल दो कि सर फर्स्ट का ये है, सेकंड का ये है, थर्ड का ये है, फोर्थ का ये है, ये हमारे आंसर हैं। और फिर उसके बाद मैं जो आंसर बता रहा हूँ उससे मैच कर लो, ठीक है। अब इसका जो करेक्ट आंसर है पहले वाले का तो था वो द, और फिर सेकंड वाले का है कि यहाँ पर बट रहेगा। फिर उसके बाद में अनिल इज सिटिंग अमोंग या फिर अमोंग कपिल एंड अजय या फिर बिटवीन, इसका आंसर रहेगा बिटवीन। और फिर उसके बाद में he did not buy some apples या फिर एनी एप्पल, तो यहाँ पर he did not buy any apples, अगर वो कुछ खरीदता ही बाय सम एप्पल्स आता, उसने कुछ भी नहीं खरीदा, मतलब कोई भी एप्पल नहीं खरीदे, यहाँ पर कोई भी एप्पल प्रोडक्ट की बात नहीं हो रही है। और फिर उसके बाद चलते हैं यहाँ पर children's loves to play on the sand या फिर love play on the sand, यहाँ पर चिल्ड्रन है, ये क्या है, ये है प्लुरल। तो जब ये प्लुरल है तो आपको क्या करना होगा, लव्स लगाना होगा। जब कभी भी प्लुरल होता है तो उसके अंदर ई एस लगता है, और अगर यहाँ पर प्लुरल नहीं होता तो आपको सिंपल सा इसके अंदर लव लिखना होता। और फिर उसके बाद में यहाँ पर सिक्स आता है, सिक्स वाले के अंदर है कि यू कैन नॉट, मतलब you can not talk in library, you will आएगा या फिर यू कैन आएगा। तो यहाँ पर इसके अंदर आपको बोलना है कि आप बातें नहीं कर सकते हो, मतलब यू विल नॉट नहीं आएगा, यहाँ पर कैन नॉट आएगा। तो इसके आंसर जिसके भी यहाँ पर सारे के सारे सही हैं उसको वो कॉन्ग्रेचुलेशन लिखो भैया, क्योंकि आपने बहुत ही अच्छा करा है। जिसके दो तीन भी सही है वो भी कॉन्ग्रेचुलेशन लिखो। हर कोई ने मतलब जिसने भी ट्राई करा है ना वो कमेंट सेक्शन के अंदर कॉन्ग्रेचुलेशन लिखो। जब कभी भी आप ऐसे कमेंट्स लिखते हो ना, मुझे अंदर से काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है कि मतलब एक तरीके से आपने अपने एफर्ट्स करे, आपने बहुत ही कुछ सीखा, तो वो बहुत ही अच्छा लगता है, तो वो थोड़ा कीजिए। देन फिर उसके बाद चलते हैं यहाँ पर कि डू एज ए डायरेक्टरी, आपको यहाँ पर जो भी कहा गया कि इसको नेगेटिव के अंदर करना है। सोनिया डिड हर ड्यूटी, मतलब इसको एक बार बताओ मेरे को, बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर। देखो जिस जो भी मैं बोल रहा हूँ उसको कमेंट के अंदर बताते जाओ साथ में, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर आएगा कि सोनिया डिड हर ड्यूटी, मतलब Sonia did not done her duty. और फिर उसके बाद में इसी तरीके से सेकंड वाला, थर्ड वाला, फोर्थ वाला, इन सभी के आंसर्स आप करो जल्दी से, इनको करो कि आपको यहाँ पर रीराइट करना है यूजिंग टू टू का, मतलब the mango is so sour that I can not eat it. तो यहाँ पर the mangoes are too sour that I can not eat it. तो फिर यहाँ पर इस तरीके से लिखना है।
अगर कोई कहा जाए कि ऑफ इट लगाना है तो इस तरीके से आपको लगा करके हिंदी के अंदर करके आप इसे कर सकते हो। फिर उसके बाद में है टेक्स्ट बुक। टेक्स्ट बुक के अंदर आपको फर्स्ट क्वेश्चन मिलेगा जिसके अंदर की एम सी क्यूज़ हैं, मतलब एक तरीके से आपको नेम द चैप्टर करना है, ये एम सी क्यूज़ हैं, तो ये एम सी क्यूज़ कर लेना। और अपनी मतलब टेक्स्ट बुक के आंसर मैं नहीं बताऊंगा, टेक्स्ट बुक के खुद से करो। टेक्स्ट बुक के जितने अभी तक अगर रिवाइज नहीं करा तो अभी टाइम है, रिवाइज कर सकते हो। देन फिर उसके बाद में चलते हैं इसी तरीके से सारे के सारे क्वेश्चंस करने हैं। ये पूरा पूरा पीडीएफ आपको मिल ही जाएगी, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो और सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको और भी आगे आने वाले पेपर वगैरह मिल सके। तो उसके लिए क्या करना है, सब्सक्राइब करो जल्दी से कि आपको और भी पेपर्स वगैरह मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक के लिए लाइक करो, अगर लाइक नहीं करा है तो अपने कोई भी तीन फ्रेंड के साथ में जरूर से शेयर करना जो कि इसको कंप्लीटली वॉच करें, जिनको कि इस पेपर की ज़रूरत है। तो जल्दी से शेयर करो अपने तीन फ्रेंड्स के साथ।